सीतापुर में गांजरी इलाके में बाशिंदों की मुसीबतें कम होने की जगह दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं। बाढ़ का पानी सिमटते ही नदियां कटान का कहर बरपाने लगी हैं। तहसील बिस्वा के कई गांव में शारदा घर व खेत उजाड़ रही है। कटान रोकने के लिए खर्च किए जा रहे करोड़ों रुपयों से ग्रामीण का कोई भला नहीं हो पा रहा है। बेबस ग्रामीण अपना आशियाना खुद अपने हाथों उजाड़ने को मजबूर हैं। उधर बैराजों से लगातार लाखों क्यूसेक पानी छोड़े जाने का सिलसिला जारी है। बुधवार को भी शारदा गिरजा बैराज से पौने तीन लाख क्यूसेक पानी छोड़ा गया, जिससे जल्द राहत मिलने के आसार नहीं दिख रहे हैं। तहसील बिस्वा में शारदा अब परमेश्वर पुरवा का अस्तित्व समाप्त करने पर तुली है। गांव में सिर्फ पांच मकान बचे हैं। पैंतालीस मकान कटान की भेंट चढ़ गए, जबकि कटान से फौजदार पुरवा पहले ही उजड़ चुका है। पासिन पुरवा में भी कटान हो रही है। प्रधान विनोद यादव ने बताया कि परमेश्वर पुरवा की पहचान भी खोने वाली है। इसी तहसील के मेवड़ी छुल्हा में शारदा परियोजना का पैसा डुबाने लगी है। यहाँ वर्ष 2020 में 1150 मीटर में परक्यूपाइन स्टड निर्माण कराया गया था, जिस पर 1109.41 लाख रुपए खर्च किए गए थे। पूर्व प्रधान जगदीश प्रसाद ने बताया कि शारदा ने करीब 250 मीटर बंधा काट दिया है, जिससे गांव के लिए खतरा बढ़ गया है। इसी तहसील के कमरिया शेखुपुर बढ़ाइनपुरवा में भी शारदा कटान का कहर बरपा रही है। कमरिया के मथुरा प्रसाद अवस्थी ने बताया कि बढ़ाइनपुरवा में राजकिशोर, कृष्णकांत, दयाशंकर, राकेश, जमुना प्रसाद, लालजी, लल्लन, विनोद और प्रदीप सहित करीब 12 एकड़ में खेतों को शारदा पिछले चार दिनों में निगल गई है।